स्वागत आपका अगनों व्लोगी में मैं उरुषय पारिक और मैं लेके चलूंगा आपको गैजट्स और टेकनोलोजी की तुनिया में लेट्स गो तो गाइस यह वीडियो है गैजट्स के ऊपर ओविसली हम वीक में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की वीडियो करते हैं जो होती है टेक से रिलेटेड ओटो मार्केट से रिलेटेड और होती है मोटिवेशनल वीडियो जो कि किसी भी ब्रैंड की सक्से से रिलेटेड होती है तो यह है गैजट से रिलेटेड और आज हमारे पास जो गैजट है वो है कैनन का EOS R5 कैनन बहुत समय बात कैमराज लौंच करने जा रहा है जो हाल ही में कैनन ने कैमरा नाउंच किया था वो और उसके स्पेसिफिकेशन बहुत ज्यादा रि इंजिनियर्ड कह सकते हैं पिछले कैमरा से मुकाबले बहुत ज्यादा अच्छे स्पेसिफिकेशन उसमें प्रोवाइड करवाए गए थे अब हमें पता कि फुल फ्रेम मार्केट में सोनी बहुत अच्छा है कैनन से कैमरास जो हम यूज करते हैं उनमें फ्रेम कट हो गया आते हैं बट फुल फ्रेम में पूरी फ्रेम रिकॉर्ड होती है और कैनन बहुत पिछड़ा हुआ था इस मामले में लेकिन कैनन ने ओफिशियली अनौंस कर दिया है कि वह अपना फुल फ्रेम कैमरा ईयोस आर कि फुल फ्रेम पिछला कैमरा भी था लेकिन इसमें खास का है इसमें 8K रिकॉर्डिंग हो सकती है गाइस 8K रिकॉर्डिंग मतलब बहुत बड़ी बिग डिल होती है अभी तक लोग 4K का भी इस्तेमाल ठीक से नहीं कर रहे हैं लेकिन कैनन ने किसी मार्केट का इंतजार ना करते हुए यानि कि सोनी से कॉम्पिटिशन मिलने की इंतजार ना करते हुए फुल फ्रेम 8K कैमरा अनौंस कर दिया है अब इसमें और क्या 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 आपको देखने को मिलेगा कैनन के जो कैमरा होते हैं उनमें आई एस यानि इमेज स्टेबलाइजेशन कैमरा के अंद इमेज स्टेबलाइजेशन अब आप एक तो कैमरा का इमेज स्टेबलाइजेशन लगा लीजिए और आज के लेंस में भी इमेज स्टेबलाइजेशन आता है तो उन दोनों को आप पुट कीजिए आपको इतनी स्मूध फूटेज मिलेगी जिसकी मतला की रिजर्ट्स चौ वकने वाले होंते ही इस कैमिराकी एक और खास बात है आप 4K में 120 पर सेंद्ट हुट कर सकते हो फ्रेमपर सेंद्ट जितनी ज़्यादा फ्रेम होंगे उतनी ज्यादा अच्छा स्मून सेलो मोशिन आप कावर कर सकते हो तो यह चीज है कि 4K में 120 आप श्रू कर सकते हो तो मतलब वाव प्राइस के मामिल में अभी कैनने कुछ रिवील नहीं कि है इस कैमरा से रिलेटेड एप्रिल्या में को हमें ये मार्केट में देखने को मिल सकता है बहुत ही कमाल का कैमरा है और काफी आउट ओफ दो बॉक्स स्पेसिफिकेशन इस बार कैनन ने दिये इसकी बॉड़ी पिछले EOS मोडल जैसे ही दिखती है एक और बात आपको बताता हूँ इस कैमरा से रिलेटेड क्योंकि ये 8 के शूट करने वाला है तो इसमें 2 कार्ट्स लोग दिये जाएंगे जो कि हाई स्पीड को सपोर्ट करते होंगे क्योंकि 4 के शूट करने के लिए और इसलिए आपको 2 कार्ट्स के जरूरत होगे बहुत जल्दी कार्ट्स भर जाएंगे इसमें Bluetooth आपको मिलेगा Wi-Fi मिलेगा Bluetooth 5.1 कनेक्शन बहुत फास्ट मिलेगा और Canon एक नई चीज लॉंच करने जा रहा है जो कि Canon Cloud जो कि April 2020 से स्टार्ट होगा उसमें क्याएंगे आप जिदनी भी आपने फोटो अपने कैमरा में खिची हुरी हैं आप उनको स्टोर कर सकते हो Canon के Cloud उपर तो यह नई चीज है जो कैमरा वर्ल्ड में revolution ला सकती है इस कैमरा की और खास बात है कि यह 20 फ्रेम पर सेकंड पर शूट कर सकते है मतला मिनिमम 20 फ्रेम पर सेकंड पर पर शूट करके आप ज्यादा स्मूद टैम लैप्स बना सकते हैं तो यह थी कैनन के नए कैमरा से रिलेटेड इंफोरमेशन उम्मिद करता हूं यह इनफोरमेशन आपके काम की होगी अगर आपके काम की नहीं भी है तो भी आपका नोलेज जिस तो जरूर बढ़ा होगा औ ताकि उन्हें भी पता चले कि कैनन मार्केट में नया कैमरा लेके आने बाला है इस वीडियो को दिखने के लिए थैंक्यू सो मच उमीद करता हूं आप सब्सक्राइब करते हुए जरूर जाएंगे और सब्सक्राइब करते वक्त एक बात का ध्यान जरूर रखें कि नोटि में बहुत इतना है मिलते हैं अगले वीडियो में तिल नहीं बाबाए